जाति है कि जाति नहीं, हिंदुस्तान में लंबे समय से कहा जाता है। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं गायत्री और आप देख रहे हैं Shreshth Bharat. दोस्तों, हिंदुस्तान में राजनीति में, समाज में, सरकारी नौकरी में जाति एक सच्चाई है। चुनाव में जाति देखकर टिकट दिए जाते हैं, नौकरियों के लिए आवेदन में जाति लिखना जरूरी माना जाता है। संसद में बीजेपी सांसद anurag thakur ने परोक्ष तरीके से rahul gandhi की जाति पूछी तो संग्राम छिड़ गया. आखिर क्या है इसकी वजह, आइए जानते हैं।
तो ओबीसी की बात, जनगणना की बात बहुत की जाती है। माननीय सभापति, माननीय सभापति जी, माननीय सभापति जी, जिसकी जात का पता नहीं वो गणना की बात करता है। मुझे लगता था कि इनको कि इनको भाषण देने से पहले पर्ची आती होगी, लेकिन हर बार इंटरवेंशन के लिए पर्ची आती है अपने बलबूते पर।
हमने आपको
सर, उधार की बुद्धि से राजनीति नहीं चलती है।
स्पीकर सर, जो भी इस देश में दलितों की, आदिवासियों की, पिछड़ों की बात उठाता है, जो भी उनके लिए लड़ता है, उसको गाली खाना ही पड़ता है।
संसद में बीजेपी सांसद anurag thakur ने rahul gandhi की जाति पूछी तो हंगामा हो गया। अब तो कांग्रेस संसदीय बोर्ड ने इस पर चर्चा की है। anurag thakur से माफी मांगने की बातें हो रही है। anurag thakur ने संसद में कहा था कि जिसकी कोई जाति नहीं वो जाति जनगणना की बात कैसे कर रहा है। कांग्रेस कह रही है कि ये वाला बयान rahul gandhi को टारगेट करने के लिए किया गया था। सवाल यह है कि इस पर इतना बवाल आखिर हो क्यों रहा है। rahul gandhi खुद जाति जनगणना की मांग कर रहे हैं। संसद में मौजूद अधिकतर सांसद जाति के आधार पर चुनकर आए हैं। akhilesh yadav पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक यानी कि पी डी ए का नारा देते हैं। चुनाव के दौरान नरेंद्र modi को भी बीजेपी ने पिछड़ा यानी कि ओबीसी के तौर पर प्रोजेक्ट किया। पी एम बनने के बाद कई मौके ऐसे आए जब प्रधानमंत्री modi ने खुद सार्वजनिक तौर से अपनी जाति बताई। क्या rahul gandhi जाति के मुद्दे पर खुद को असहज महसूस कर रहे हैं जो इतना बवाल हो रहा है? पिछले Lok Sabha चुनाव से पहले rahul gandhi भी चुनावी सभाओं में जनेऊ दिखा चुके हैं। उन्होंने खुद को दत्तात्रेय गोत्र और कौल ब्राह्मण जाति का बताया है। जब नेता खुलकर जाति के नाम पर वोट मांगते हैं तो फिर जाति बताने में हर्ज क्या है? जाति पूछे जाने पर नाराज होने वाले नेताओं को कई सवालों का जवाब भी देना होगा। जातीय जनगणना में जब आम नागरिक से जाति पूछी जाएगी तो नेता अपनी जाति बताने में हिचकिचा क्यों रहे? तब क्या जनगणना के फॉर्म में उनका कॉलम खाली रहेगा? बिहार और कर्नाटक के जातीय सर्वेक्षण में भी जाति पूछी गई थी। जाति पूछने पर भड़कने वाले नेताओं को यह भी याद रखना चाहिए कि देश में मिलने वाली हर सरकारी सुविधा के लिए नागरिकों को जाति और धर्म का कॉलम भरना होता है। सरकारी स्कूल और संस्थान छोड़िए, प्राइवेट संस्थानों के फॉर्म में भी जाति का कॉलम होता है जिसे भरना अनिवार्य होता है। देश में शायद ही ऐसा कोई हो जिसने कागजों में ऑन रिकॉर्ड बिना जाति बताए पढ़ाई या नौकरी की हो।
हर सरकारी योजना के फॉर्म में भी इससे जुड़े कॉलम पर टिक करना होता है। जन्म से मृत्यु तक के सर्टिफिकेट में जाति का जिक्र होता है। कुल मिलाकर अपने देश के सिस्टम में तो हर कदम पर जाति का हिसाब देना होता है भाई, फिर इस पर बात करने में हंगामा क्यों है? राजनीतिक दल चुनाव में जाति के आधार पर टिकट बांटते हैं। चुनाव जीतने पर मंत्रिमंडल में जातीय समीकरणों का ध्यान रखा जाता है। केंद्र हो या राज्य, हर जगह जातीय समीकरणों के हिसाब से मंत्री बनाए जाते हैं। देश की सभी पार्टियों में जाति से जुड़े प्रकोष्ठ हैं। अल्पसंख्यक सेल और प्रकोष्ठ के जरिए धर्म की राजनीति भी दशकों से होती आ रही है। इन प्रकोष्ठों के पदों पर नियुक्ति के लिए जाति की तफ्तीश भी की जाती है। जातियों के नाम पर हर पार्टी में बड़े बड़े सम्मेलन होते हैं और इनमें मंत्री, मुख्यमंत्री और केंद्रीय मंत्री शिरकत करते हैं। जाति के आधार पर संविधान में आरक्षण का प्रावधान किया गया है। Lok Sabha और विधानसभा के अलावा नौकरियों में आरक्षण जैसी सुविधाएं जाति के आधार पर ही मिलती है। फिर जाति के जिन से कैसे मुंह मोड़ा जा सकता है? rahul gandhi हो या akhilesh yadav, जाति की बात करेंगे, जातीय जनगणना की बात करेंगे, जाति के नाम पर वोट मांगेंगे, लेकिन जब जाति पूछ ली जाएगी तो बिलबिला जाएंगे। इसमें तो कोई तुक ही नहीं है। बीजेपी सांसद anurag thakur के जाति वाले बयान के बाद संसद में विपक्ष उबल रहा है। anurag thakur ने अपने भाषण में तंज कसते हुए कहा था कि जिनको खुद की जाति नहीं पता वो जातीय जनगणना की मांग कर रहे हैं। इस भाषण में उन्होंने किसी नेता का नाम तो नहीं लिया, लेकिन rahul gandhi कह रहे हैं कि ये उनके लिए ही कहा गया है। akhilesh yadav ने anurag thakur के बयान पर संसद में हो हल्ला कर इस बात को और पुख्ता कर दिया है। akhilesh yadav ने कहा कि anurag thakur किसी की जाति कैसे पूछ सकते हैं? जब अखिलेश सबकी जाति पूछकर राजनीति करते हैं, ऐसे में anurag thakur ने अगर जाति पूछ ली तो कौन सा पहाड़ टूट गया? उन्नीस सौ नवासी में मंडल की राजनीति शुरू होने के बाद जाति की राजनीति परवान चढ़ी। पिछले Lok Sabha चुनाव में विपक्ष के इंडिया गठबंधन ने जाति के नाम पर गोलबंदी की कोशिश की। चुनाव में जाति जनगणना का मुद्दा उछाला। बिहार में जातीय जनगणना के बाद कांग्रेस समेत पूरे विपक्ष को लग रहा था कि चुनाव में जीत की चाबी जाति वाले एजेंडे में ही छिपी है। विपक्ष के रणनीतिकार जाति को बीजेपी और एनडीए की हिंदुत्व वाली राजनीति की काट भी मानते हैं। जाति पर जारी संग्राम कहां तक जाता है, इस बारे में हम आपको अपडेट देते रहेंगे। बने रहिएगा हमारे साथ और देखते रहिएगा Shreshth Bharat.
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.